सर, जिस तरीके से दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने पंजाब के अफसरों से मीटिंग की है, वो भी पंजाब के मुख्यमंत्री की गैर मौजूदगी में, इसको लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
Kejriwal अपने आप में जो कहते हैं उसका हंड्रेड परसेंट ऑपोजिट करते हैं। अगर Kejriwal ने कहा कि मैं कट्टर राष्ट्रवाद हमारा धर्म है, तो समझ लीजिए वो इस देश के लिए कट्टर दुश्मन है। Kejriwal कहते हैं कि हमारा अगर कट्टर देशभक्ति हमारा नारा है, तो समझ लीजिए वो इस देश के सबसे बड़े कट्टर धोखेबाज हैं। Kejriwal ने इस देश में इंटरव्यू में कहा था पंजाब में सरकार बनने से पहले कि पिछले छः महीने में चन्नी जी कितनी बार आए हैं दिल्ली? हर हर रोज़ दो बार, कम से कम दो दो बार, हमेशा यहीं बैठे रहते हैं। और भगवंत मान भी उसी इंटरव्यू में थे, आप कितनी बार आए भगवंत जी? छः महीने में सिर्फ दो बार। पंजाब की सरकार पंजाब से चलेगी, लेकिन जब वो ये कह रहे थे तो समझ लेना चाहिए इस देश को कि वो बिल्कुल उसका उल्टा करेंगे, क्योंकि वो झूठ एकदम सौ प्रतिशत बोलते हैं। उनका कहने का मतलब ये था कि सरकार दिल्ली से चलेगी और रिमोट कंट्रोल पे हम राघव चड्ढा को बिठाएंगे। अभी पिछले दिनों देखा होगा आपने, एक तस्वीर वायरल हुई थी, हरनाज कौर संधू जो मिस यूनिवर्स हैं वो आई थी मिलने चीफ मिनिस्टर से पंजाब के, और मिले हुए कौन थे, बराबर में बैठे कौन थे? राघव चड्ढा। तो राघव चड्ढा को बना दीजिए ना। प्रदेश के जो लोग हैं, प्रदेश के जो सरदार हैं, प्रदेश के जो पंजाबी लोग हैं, उनको बेवकूफ़ क्यों बना रहे हैं, उनको झूठ क्यों बोल रहे हैं, उनको मतलब एक रबर स्टैम्प की तरह एक मुख्यमंत्री को क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है? और यहाँ पर बुलाकर पंजाब के मुख्यमंत्री की गैर मौजूदगी में Arvind Kejriwal का मीटिंग करने का मतलब ये हुआ कि जो आ, कुमार विश्वास जिस बात को बहुत पहले कहते थे कि ये आदमी जो है एक समय के बाद कहीं ना कहीं पंजाब का मुख्यमंत्री बन जाएगा, नहीं तो चाहे खालिस्तान का बन जाएगा, इसने मुझसे कहा था, ये बात सत्य साबित हो रही है। उस आदमी के महत्वाकांक्षाएं इतनी ज़्यादा हैं कि उनका एजेंडा एकमात्र सिर्फ और सिर्फ मुख्यमंत्री बनना वहां का है, और अब वो ना बनकर भी वही सुपरसीड कर रहे हैं। अगर अधिकारियों को, मंत्रियों को बुलाकर वहां के जो हेड हैं उनकी गैर मौजूदगी में आप वहां पर बिठाएंगे और बनाएंगे और उनसे मीटिंग करेंगे, तो इसका मतलब यही हुआ कि वहां पर उनके मुख्यमंत्री की तो कोई बात ही नहीं चल रही है और मुख्यमंत्री से तो पूछा ही नहीं जा रहा है। मतलब टीम का कैप्टन ही वहां पर नहीं है तो कोच से मीटिंग का क्या लॉजिक है? ये अपने आप में बहुत ही पंजाब का, पंजाब के लोगों का, पंजाब की आयाम का बहुत ही बड़ा अपमान है। आपने एक मुख्यमंत्री तो बना दिया सिख को, लेकिन उसका अपमान कर रहे हैं और ये प्रदेश के लोग इस बात को बर्दाश्त नहीं करेंगे।
सर, जिस तरीके से पंजाब में हालात दिखाई दे रहे हैं, क्या Aam Aadmi Party Congress के ही पैटर्न पर चल रही है, कदमों पर चल रही है? जिस तरीके से Congress ने भी प्रधानमंत्री से लेकर दिल्ली में काफ़ी मुख्यमंत्री बनाए, पर शीला दीक्षित की बात करें या फिर प्रधानमंत्री रह चुके हमारे मनमोहन सिंह की बात करें, जिस तरीके से वो सोनिया गांधी के कदमों पर चले, उनके, उनके कहने पर चले, क्या वैसे ही अब Arvind Kejriwal अपने कहने पर चलाना चाहते हैं? क्या भगवंत मान एक रबड़ स्टैम्प की तरह है?
भगवंत मान रबर स्टैंप नहीं, रबर स्टैंप भी कभी साल छह महीने में जीवन में काम आ जाती है। भगवंत मान को तो उतना भी इस्तेमाल नहीं होना है, आप लिख लीजिएगा इस बात को। और जिस Congress की आप बात कर रहे हैं, ये Congress का सबसे बुरा वर्जन Arvind Kejriwal है। मैं उसका एग्जाम्पल देता हूं आपको। ये आदमी राजनीति बदलने आया था ना इस देश में, पिछले नौ साल से तो इनसे राष्ट्रीय संयोजक नहीं बदला गया, Arvind Kejriwal है। पिछले नौ साल से सात आठ साल से मुख्यमंत्री नहीं बदला गया, Arvind Kejriwal है। पिछले उतने ही समय से बार बार चूज करके उन्हीं को लाया जा रहा है। Arvind Kejriwal का पहला वादा था कि कोई भी अध्यक्ष एक बार बनेगा पार्टी का, वो दोबारा से रिपीट नहीं होगा। Arvind Kejriwal ही रिपीट हुए जा रहे हैं। Arvind Kejriwal ने कहा था कोई भी व्यक्ति पार्टी और संगठन में और सरकार में एक पद रखेगा, Arvind Kejriwal ही राष्ट्रीय संयोजक हैं और Arvind Kejriwal ही मुख्यमंत्री हैं। पिछले इतने समय से Arvind Kejriwal, जो कि इस देश में कितने लोग हैं, इस तरह की बीमारी से, इस तरह के इस तरह के परिवारवाद से तो इस देश का लोकतंत्र पहले से ही बहुत परेशान था। अगर Arvind Kejriwal को ही देखना था तो लालू प्रसाद यादव क्या बुरे थे? वो भी आ गए थे, उनकी पत्नी भी आ गई थी, उनके बेटियां भी आ गई थी, उनके बेटे भी हैं। अगर इसी तरीके की चीज़ें हमें देखनी थी तो मुलायम सिंह यादव और Akhilesh Yadav क्या बुरे थे? वो भी परिवारवादी था। अगर यही सिचुएशन हमें देखनी थी तो Congress क्या बुरी है, Kejriwal को क्यों लेना, वो तो झूठा भी उनसे बड़ा है। तो मुझे लगता है कि इस तरह की चीजें वो सिर्फ और सिर्फ जनता को बेवकूफ बनाने के लिए देश में पहले बोलते हैं, लेकिन वो सारी चीजें जो राजनीति बदलने की वो बात करते थे, उसमें से एक भी मूल्य पर अगर वो या उनकी पार्टी टिकी हो तो आप मुझे बताइए।
Arvind Kejriwal के साथ ही रह चुके आशुतोष से लेकर तमाम ऐसे लोग हैं जो आज Arvind Kejriwal की मीटिंग को लेकर सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि Arvind Kejriwal को अगर संविधान थोड़ा भी याद हो तो आज सीएम के पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। तो क्या इस्तीफा देंगे?
संविधान के पद, संविधान अगर थोड़ा सा याद हो तो इस्तीफा दे दें, ऐसा आशुतोष जी कह रहे हैं। ये तो वही लोग हैं ना जो शुरुआत में आ, इनके साथ गए थे, इनके चिंटू बनकर जिन लोगों ने काम किया था और इनको फिर जब वहाँ पर लात पड़ी तो उसके बाद ये फिर से जर्नलिस्ट या कुछ ऐसा बन गए। मेरा मानना है वो एक अकेले ऐसे नहीं है, बहुत सारे हैं, चाहे वो आशुतोष हों, चाहे वो प्रशांत भूषण हों, चाहे वो और भी लोग हों, तमाम तरह के, चाहे योगेंद्र यादव हों, चाहे कुमार विश्वास हों, वो लोग हैं जिन जिन्होंने ये सब किया। मेरा मानना है कि फिर भी के, अब, अगर मैं बात करूं तो एक तरीके से जो कवि हैं उन्होंने तो फिर भी आवाज़ उठाई है भाई, कुमार विश्वास ने तो फिर भी आवाज़ उठाई है, चीज़ें मुखर होकर बोला, ये तो बोले भी नहीं। तो ये सब जानते हैं कि Arvind Kejriwal ने इन सबको इस्तेमाल करके बाहर फेंक दिया, साइड में जो जो उनको लगा कि उनके लिए चैलेंज हो सकता है उनको बाहर कर दिया गया। जहां तक बात उनकी इस्तीफा देने की, वो इस्तीफा दें, वो इस्तीफा ले लेंगे। और अपने पार्टी में अगर किसी ने उनसे ये बात करने की, पूछने की हिम्मत तक कर ली कि आप उतर क्यों नहीं जाते हो अपने पद से। अब Arvind Kejriwal एक अति महत्वाकांक्षी, अति झूठे, अति बेईमान और हद से ज्यादा अति सत्ता उनको चाहिए।
और उसके लिए वो किसी भी हद तक जाना अगर उनको पड़ेगा तो वो जाएंगे। पंजाब के लोगों को जिस हद तक वो मूर्ख बना सकते थे उन्होंने बनाने की कोशिश की। आज Bhagwant Mann को बिठाकर वहां पर सारे प्रदेश को रिमोट कंट्रोल पर चलाकर जिस तरीके से एक जमाने में मनमोहन सिंह जी को एनएससी बनाकर और एनएससी की चेयरपर्सन बनके श्रीमती सोनिया गांधी चलाती थी, आज Kejriwal चला रहे हैं। अरे अगर हमें बेईमान और झूठा मक्कार नेता ही चाहिए तो हमारे जो पुराने हैं वो Congress के या तमाम लोग हैं वही क्या बुरे हैं, वही ठीक है, उससे बेहतर तो ये अपने आप में इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और Kejriwal से इतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं करनी चाहिए। और मैं अभी अपने शब्द वापस भी लेता हूं क्योंकि आजकल तो पुलिस भी भेज दे रहा है, नई कहानी हो गई है। वो होता है ना, बंदर को बंदर को हाथ में कुछ उस तरह क्या दे दिया हो तो वो अपने आप को कुछ और ही समझ बैठा। तो अभी नई नई पुलिस हाथ में आई है तो कभी दिल्ली के जो BJP के नेता है जिंदल जी, उनके ऊपर पुलिस भेज देता है, कल कभी चड्डा जी पर भेज देता है, बग्गा जी पर भेज देता है, कभी किसी पर भेज देता है। भाई मैंने जो बोला है वो मैं सारी बातें अपनी वापस लेता हूँ। आजकल कमाल के लोग, ये तो वही लोग हैं ना जिन्होंने लोगों के घरों में घुस घुस के बिजली के कनेक्शंस काटे थे, सड़कों पर पड़े होकर अनार्की और अराजकता फैलाई थी। आज इनको कोई दो शब्द बोल दे रहा है तो पुलिस भेज दे रहे हैं। ये लोकतंत्र है। मुझे लगता है कि ये राजनीति का जो गुब्बारा Arvind Kejriwal ने बनाया है ये बहुत जल्दी फटने वाला है। और चाहे पंजाब हो, दिल्ली हो और चाहे देश में कहीं पर भी हो, अब उनकी दाल नहीं गलने वाली। और यकीन मानिए दिल्ली के लोग भी अब इस बात को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं और इस बात का जवाब भी आप आने वाले चुनाव में देखेंगे, क्योंकि इतना तो समझ में लोगों को आ गया कि झूठ हद से ज्यादा बोलते हैं वो।
फ्री के लालच और फ्री के जो वादे पंजाब को लेकर Arvind Kejriwal की सरकार की तरफ से किए किए गए थे, अब वो भी एक तरफ फ्लॉप होते हुए नजर आ रहे हैं। और जिस तरीके से सीएम को लेकर राजनीति हो रही है, क्या पंजाब में आम आदमी सरकार जो है वो ज्यादा दिन चल पाएगी?
मुझे लगता है कि पंजाब में आम आदमी की सरकार इसलिए भी चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि आपको याद होगा जब वो सरकार में आए नहीं थे तो वो कहते थे तीन लाख करोड़ का कर्जा है जी पंजाब पे। पंद्रह दिन बाद इंटरव्यू हुआ, वो कर्जा हो गया चार लाख करोड़ का जी, ठीक है। फिर उसके बाद एक एनडीटीवी पर वो इंटरव्यू दे रहे थे, उनसे पूछा कि भाई आप तो केंद्र से पचास हज़ार करोड़ मांगने लगे, कहते हाँ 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 केंद्र का पैसा भी तो हमारा ही पैसा है, इस हिसाब से तो मैं भी कह सकता हूँ हाँ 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 आपने जो स्विमिंग पूल बनाया है वो जनता के टैक्स का पैसा है, बनाना जरूरी था क्या? पंजाब में दे देते, काम कर लेते। जिस पैसे से एक एक लाख एक लाख अस्सी हजार के बिल और शराब में पी पी के आप होटल में बैठे होते हो, वो भी जनता का ही पैसा है, क्यों खर्च कर रहे हो? जिस पैसे से विपस्सना में जाते हो बैंगलोर में दस दस दिन के लिए एंजॉय करने, वो पैसा भी जनता का ही पैसा है, क्यों खर्च कर रहे हो अपने ऊपर? और जनता का पैसा है, लेकिन जब ये प्रॉमिस कर रहे थे बैठकर, और मुझे तो बेशर्मी उस एंकर की आ रही है कि जब आप प्रॉमिस कर रहे थे ये बैठ करके हम पहली कलम से 300 यूनिट बिजली फ्री कर देंगे, तो उसके नीचे टर्म्स एंड कंडीशन में छोटा सा स्टार लगाकर ये भी लिख देते कि केंद्र से पैसा लेके करेंगे, तब क्यों नहीं किया?
ये कमाल की बेवकूफ़ी है कि वो पैसा भी हमारा ही पैसा, बिल्कुल हमारा ही पैसा है, टैक्स का पैसा है, लेकिन वो केंद्र की कलेक्शन है और ये राज्य की कलेक्शन है। और ऐसा कुछ नहीं है कि केंद्र पैसा नहीं देता है, तमाम परेशानियों में, दिक्कतों में केंद्र पैसा देता है, लेकिन आप झूठ बोल के, ड्रामा करके, लोगों को बहला फसला कर और लोगों से गलत वादे कर कर उनसे वोट ले लेते हो और उसके बाद कहते हो कि हमारे पास पैसा नहीं है, हमें केंद्र से पैसा चाहिए। चार लाख करोड़ या तीन लाख करोड़ जितने का भी कर्जा है, क्या इनको पहले नहीं पता था इस बात का कि कितना कर्जा है पंजाब पर? क्या ये सारी चीज़ें पब्लिक डोमेन में पहले से नहीं थी? लोगों को मूर्ख बना रहे हैं। और जहां तक फ्री की Politics है, हाँ किसी हद तक जो उसमें वो अभी तक सफल रहे, लेकिन आगे होना संभव नहीं है, क्योंकि जो चीज़ें वो कर रहे हैं अब ये जनता को भी समझ में आती है।
दिल्ली में भी फ्री के वादे जो हैं वो एक के बाद एक जनता के सामने आ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ Aam Aadmi Party जिस तरीके से बड़े वादे करती है कि जो दिल्ली में स्कूल है, जो शिक्षा प्रणाली है वो नंबर वन है, नंबर वन की है, पर आज ये एनसीपीसीआर की रिपोर्ट सामने आई है कि दिल्ली में जो गवर्नमेंट स्कूल है वहाँ पर प्रिंसिपल ही नहीं है आठ सौ चौबीस स्कूलों में।
देखिए, मुझे लगता है कि जहां तक बात Kejriwal और उनके नंबर वन होने की है, मैं फिर से कह रहा हूं आपको, झूठ में अगर किसी ने डिग्री करी है तो वो Arvind Kejriwal है। आपको याद है, कहता दस दिन में Bhagwant Mann जी ने पंजाब से करप्शन खत्म कर दिया। कोई डेटा नहीं बता रहे हैं, कोई बात नहीं बता रहे हैं, कुछ हुआ नहीं है, कोई चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ड्रामे की लिमिट है। कहते दस दिन में खत्म कर दिया, आप सत्तर साल में नहीं कर पाए। कोई पलट के पूछ ले कि कैसे किया, क्या तुक है। मतलब, मतलब अगर उसको ही देखना है, वही स्पीच सुननी है।